कॉलर्स टीवी के कॉंट्रोवर्शनल शो में हो गई है तीसरे हफ़ते की शुरूआत और घर में जैसे ही अगला हफ़ता शुरू होता है उसी के साथ साथ शुरूआत हो जाती है उस हफते के नॉमिनेशन्स की जिसमें इस बार नॉमिनेट होंगे हीना खान, पुनीश शर्मा, सपना चौधरी और लव कुमार इन में सबसे पहले बात की जाए हीना खान की तो वो तो सेफ होंगी ही क्योंकि वोटिंग के मामले में हीना खान सबसे आगे चल रही है और हीना खान की फैन फॉलइंग भी सबसे ज्यादा है हीना की लडाईयों को देख कर तो ऐसा लगता है कि लडाईयों के साथ साथ वो आखरी तक गेम में बनी रहेंगी फिर आते हैं हर्याना की डांसर सपना चौधरी पे वैसे तो पहले से ही सपना की काफी फैन फॉलोइंग है लेकिन सपना ने भी घर में अपनी एक अलग जगे बनाई हुई है सपना की अर्शी के साथ लडाई से होने काफी टियार भी बटोर ली थी और हिना के बाद सेकंड हाइस वोर्ट सपना चौधरी को ही मिले हैं तो सपना के घर से बेघर होने का भी कोई चांस नहीं है यहां बात करें अगर पुनीश की तो पुनीश और बंदगी के रोमांस को देख कर तो यह लगता ही नहीं कि वो घर से इतनी जल्दी बाहर होंगे कहा जा रहा है कि जल्द ही शो में बंदगी के बॉइफरिंट डेनिस भी आएंगे तो जाहिर सी बात है पुनीश का घर में होना तो तै है अब बचे लव को मान देखा जाए तो लव कुछ खास घर में दिखना ही रहे है अब तक लव की सिर्फ शिल्पा से लड़ाई हुई है और इसके अलावा वो सिर्फ लोगों के साथ खड़े ही दिखाई देते हैं लव शो के लिए कुछ जादा टियारपी नहीं ला पा रहे हैं तो कहा जा रहा है कि इस बार घर से बेगर होंगे लव लेकिन ये तो बड़ी नाइन साफी है जो घर में जगड़ा करे वो अंधर ही रहता है और जो खामोश रहे उसे अलमिनेट कर दिया जाता है लेकिन अब मेकर्स भी क्या करें पूरा खेल तो टियारपी का ही है फाइनल कट एंटर्टेंटमेंट डिस्क